आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक स्वीट डिश की रेसिपी जो है सूजी का हलवा तो चलिए शुरू करते हैं इस सूजी के हलवे को बनाना सूजी का हलवा बनाने के लिए यहां मैंने लिया है आधा कप सूजी, आधा कप शूगर, बन फोर कप घी, थोड़ा सा इलाइची पॉडर, थोड़े से कटे हुए बादाम और तो यहां मैंने पहले ही कड़ाई को गर्म होने के लिए रखा हुआ था अब इसमें हम डालेंग 2 टेबल स्पून घी और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे तो देखिए यहां सूजी भून चुकी है और इह र levarग़या हो चुकी है अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे यहां मैंने सूजी को भून कर प्लेट में निकाल लिया है अब उसी कड़ाई में हम ह हम इसमें एड करेंगे इलायशी पौडर कटे हुवे बादाम थोड़े से मैं भी यूज़ रही है थोड़े से हम गार्म यूज़ करेंगे फिर डालेंगे हम हम इसमें घी अगर आप चाहें तो हलवा गार्णिश करते टाइम भी की यूज़ कर सकते हैं और कुछ अलाकर फिर इसमें डालेंगे सूजी और जब आप सूजी एड़ करें तो धियान रहें कि गैस आप स्लो रखें और इसको लगातार चलाते रहें नहीं तो सूजी में लंग्स बन जाएंगे तो हम इसको टोड़ा सा चलाकर ठंडा करेंगा और उसके बाद इसको बिश में निकाल लेंगे सूजी का हलवा बनकर तयार हैं आगर यह रेसिपी आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें